અને હવે સીધા જે જીએમડીસી કન્વેન્શન હોલ કે જ્યાં J P Nadda જે BJP કાર્યકરો છે તેઓને સંબોધન કરી રહ્યા છે, તેમની સાથે મુલાકાત કરી રહ્યા છે.
इनको नमन करते हुए मैं बात प्रारंभ। मित्रों, हम सबका बड़ा सौभाग्य है कि हम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं। ये सौभाग्य सबको नहीं मिलता। और फिर मैं कहने के लिए नहीं कहता हूं, क्योंकि मेरी दोस्ती और परिचय सभी पार्टियों के नेताओं के साथ होती रहती है और बातचीत होती रहती है। मैं जानता हूं उनके हालात को भी, किन परिस्थितियों से वो गुजर रहे हैं, किन उतार चढ़ाव के बीच में वो उनका जीवन गुजर रहा है। मुझे याद है जब मैं कॉलेज का विद्यार्थी होता था, यूनिवर्सिटी का विद्यार्थी, तो उस समय मुझे मेरे साथी जो Congress के बड़े कार्यकर्ता, यूथ Congress के बनते थे, एनएसयूआई के बनते थे, वो मुझे कहा करते थे, नड्डा तुम्हें राजनीति नहीं मालूम, तुम्हें पॉलिटिक्स नहीं मालूम, तुम देश की मुख्य पार्टी के साथ चलो, तुम आगे बढ़ो। मैं उनको कहता था कि विचारधारा महत्वपूर्ण है और विचारधारा के लिए समर्पित होना। आज वो मिलते हैं मुझे तो मैं उनसे बोलता हूं, बताओ तुम्हारा रास्ता सही था या हमारा रास्ता सही था। मुझे कम्युनिस्टों के साथी मिलते हैं, स्टूडेंट सेंटर पर बैठा करते थे, कई बार धुएं के गुलछर्रे उड़ाते हुए हमारे कम्युनिस्ट साथी हमको बोलते थे, मार्क्सिस्ट, लेनिनिस्ट, समाज में परिवर्तन, इस तरीके का परिवर्तन। मैं उनको कहता था कि तुम्हारा रास्ता गलत है। वो कहते थे तुम्हें क्या मालूम, रिवोल्यूशन होगा, क्रांति आएगी। मैंने कहा ये भारत की भूमि है, रेवोल्यूशन नहीं, यहां इवोल्यूशन होता है, इवॉल्व करता है, इस बात को हमको समझना चाहिए। आज वो साथी मुझे मिलते हैं तो मैं पूछता हूं, बताओ तुम सही रहे या हम? कहते हैं अब मैं इसमें क्या कहूं, हमारी विचारधारा तो आपने सारे दुनिया में समेट दी। इसलिए मैं कहता हूं कि जिनको भी हमारी पार्टी में काम करने का सौभाग्य मिला है वह विचारधारा के दृष्टि से स्पष्ट हो जाए कि भारतीय जनता पार्टी का पर्यायवाची नहीं है, यही पार्टी है जिसके माध्यम से हमको रास्ता लेते हुए आगे बढ़ना है। और इसलिए हम लोगों को आने का सौभाग्य मिला, यह हमारा सौभाग्य है। मैं इस बात को भी कहता हूं, और आप इसको जरा गहराई से सोचो, हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने राजनीति की रीति नीति, कल्चर, संस्कृति बदल डाली है।
इससे पहले राजनीतिक दल आते थे, सत्ता उपयोग करते हुए अपना उत्थान करते थे। प्रधानमंत्री मोदी जी ने सत्ता को साधन माना, माध्यम माना, लोगों की तस्वीर और तकदीर बदलने के लिए। इस बात को हमको याद रखना चाहिए। और इसीलिए उनका डेफिनेशन होता था मेवा खाना, हमारा डेफिनेशन होता है सेवा करना। यह अंतर है। आप बताइए, अभी मैं भूपेंद्र जी, हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री जी की बात सुन रहा था, मैं सी आर पाटिल जी की बात सुन रहा था, दोनों पार्टी में और सरकार में क्या किया है इसकी बात की चर्चा कर रहे थे। ये रिपोर्ट कार्ड की संस्कृति किसने दी? कभी इससे पहले कोई राजनीतिक दल रिपोर्ट कार्ड लेके आया है? आपको याद होगा, लोग मैनिफेस्टो लेके आते थे, लुभावने नारे देते थे, पांच साल में लोगों को भुला देते थे, नया मैनिफेस्टो लेके आते थे और फिर राजनीति करते थे। ये जो राजनीति में रिपोर्ट कार्ड लेकर के जाने की संस्कृति बनाई और जनता को उजागर किया और जनता में इसकी जागृति पैदा की और अपने विरोधियों को भी मजबूर किया कि वो परिवारवाद, क्षेत्रवाद, संप्रदायवाद, इन सारी बातों को छोड़कर विकासवाद की राजनीति शुरू की है, तो वह संस्कृति मोदी जी ने बदली है, इसको हमको समझना है। आज आप देखिए, हमारे विरोधी लड़ने वाले लोग वो भी विकास की बात करते हैं, मॉडल शब्द का उपयोग करते हैं, कोई फलाना मॉडल बोलता है, कोई फलाना मॉडल बोलता है, विकास का मॉडल बोलता है। आपने कभी दस साल पहले किसी राजनीतिक दल को यह मॉडल की बात सुनी थी? कभी विकास की बात इनसे सुनी थी? प्रधानमंत्री मोदी जी ने राष्ट्रवाद और विकासवाद के माध्यम से टक्कर दी है तो परिवारवाद को, टक्कर दी है तो क्षेत्रवाद को, टक्कर दी है तो जातिवाद को, टक्कर दी है तो संप्रदायवाद को, और आगे बढ़ाया है तो राष्ट्रवाद, और काम किया है तो गांव, गरीब, दलित, वंचित, पीड़ित, शोषित, महिला, युवा, इनके लिए काम करते हुए आगे बढ़ने का काम किया है। तो यह संस्कृति बदली है तो आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने बदली।
તો J P Nadda હાલ ભાજપના કાર્યકર્તાઓને સંબોધન કરી રહ્યા છે અને તેઓએ કઈ રીતે રિપોર્ટ કાર્ડ તૈયાર કર્યું છે વિધાનસભા ચૂંટણી માટે, લોકસભા ચૂંટણી માટે, તેને લઈને તેઓ વાત કરી રહ્યા છે.